जोगी तूँ! ओ मॉडल जी, आपकी बेहन ने तो बहुत-बड़ा कांड कर दिया। ये तो अग्रिकल्चर मिनिस्टर राइसाब हैं, राइसाब अमरे सर के सबसे बड़े इंडस्टिलिस्ट और ये इनका पोता, अर्जुन माही तुने किस्से पंगा ले लिया। एंड सर, सर, I'm really sorry sir मैंने जान बुच के नी किया वो.. Sorry by foot! क्या बत्तमीजी यही है? एसा स्वागत करते हैं, मैंनोगा I'm.. I'm sorry sir मैंने तेक.. बस! माही ये क्या किया तुने? सारे घपड़े गंदें करती है तू जिंदी की पर गल्तिन 일ेगी? घर के बच्चे ऐसे उने जिन्से गर्वोना ची जिनसे गर्वना चीे अर जवरी बार गल्ति करती रते न upर गर्व नी जोल्ड़की बार गल्ति गर्व का ओपोसीट होता है मामी जी मुझे माफ करना आज तो आप से भी बोलना पड़ेगा इतनी चुदी रखी आपने इसको पतं को जितना ढील दोगे न वो कटने वाली है एकी कितना पैने गड़ी तो शूशां शूशां करके चलाती है चलते फिरते बस एक्सिडेंट करती रहती है बेज़ती करा दी न सब के सामने मेरी आपको धंडबन तो न लग रही है आपी चल के चेंज कर लो चलो सर शर सर शर शर वी रेली सॉरी सर माही ने सर जानमुचकर नहीं क्यो होगा इसे और हो तो गया ना ये क्या कांट कर दिया माही वो पंकच के बॉस है और वो उनका पोता अरजुन अर्वे मेरे के के सजा वो जिचू को तो नहीं दे देंगे और अर अर्गून के नौकरी अर्भा सर प्लीज एक मॉका दो दीजिए सर मॉका दिया था मैंने इसलिए इस शादी में आया पड़ इस गेस्ट ने आके मॉका गवा दिया तुमारा दादू अब छोड़ो ना प्लीज वेडिंग फंक्शन है प्लीज नही अर्जुन नही चरो सर प्लीज रुख जाये सर जो कुछ भाई गल्ती से हुआ है सर प्लीज रुग जाये मच जाये सर प्लीज अ परिपड़ा अंकल जी मैसल्फ जोगी मेरी बेबे कहती है कि छोटों का फर्ज होता है बड़ों के पैर चुना और ऐसी बड़ों का भी फर्ज होता है कि बच्चों को रोक्य शीरवाद दें जी और जी मेरी बेबे ये भी कहती है कि छोटों को ना बड़ों की हर बात माननी चाहिए और ऐसी बड़ों को भी छोटों की बात सुननी चाहिए नहीं जी मैं मानता हूं जी माही से गलती हुई है पर जी उसने जान भूज के नहीं किया है उसके बीचे कारण है और कारण है उसके दादा जी हां जी उन्हें नमदीज हैं तो मिठण नहीं ठाकस अकते हैं तो बस ही उनको होटा अरे क्लथा झालयए और वही तककाम मुक्वी मीं गलती से हूगा पर गलती हुई है कोई गुस्ताखी नहीं हुई है जी और जी पला माही आपकी शान में गुस्ताखी कैसे कर सकती है नहीं तो जी बेबे ये भी कहती है कि छोटों से जब गलती हो जाती है न तो बड़ों से आज जोड़ के माफी मांग लेनी चाहिए और बड़ों को भी छोटों को माफ कर देना जी जी सब कुछ इसकी बेबे कहती है जी ये माही है आपके बच्चों की तरह है जी माफ कर दो ना यार मेरा वीर आपको भी तो अपने दादा जी की बड़ी फिकर रोती होगी कभी-कभी वो जड़ कर बैठते होंगे कि मुझे ऐसा वैसा कुछ खाना है और आप इंको रोगने के लिए कुछ उल्टा सीधा कारी ज़ते होगे तो पस माही से भी होगे लिगाते है वैसे तो इन्हें भी शुगर है हर रोज मुझे किच्छन के ताले बदलने पड़ते है ताकि एकुछ कहा ना ले कई बार तो इतना घूसा आता है न की नाना जी यह घूसा थोड़ी नहों होता है यह तो प्यार होता है जी अपनों का जो बच्चों का बड़ूं के साथ प्यार होता है जैसे आपके दादाजी के साथ है वैसे माही का आपने दादाजी के साथ बड़ा प्यार है जी माफ कर दो ना जी बच्चे है आपके जी I'm sorry sir क्यों मेरी पोती को परिशान कर रहा है क्या यही वो बुटा है जो सारे पंगे की जड़ है Excuse me sir पर आप प्लीज मेरे दादू से थोड़ी इज़त से बात कीजी इज़त? यह बुड़े की? यह चट्टू की? यह कदू की? Sir मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप मेरा गुस्सा मेरे दादू पर मत निका लिए अरे इसे तो आज मैं ऐसे सबक सिखाऊंगा ना कि सारी जिन्दगी याद रखेगा कि दो कुछ मटी हाँ हाँ established वहाँ तू बिलकुल नहीं बदला, बच्छपन में भी छुप छुप के खाया करता तू तू बटा सुबर गया, यह? मदब पेलां भी गुशान नकते बढ़ा हुंदा सी, अजेवयो थे बढ़ा है आप हॉल्रेड ही एक दूसरे को जानते हैं जान देयो? मैं तेरे प्योन ही जानना वहाँ मेरे कॉनिजदा यार है गई? ओ यहारा स्कूल का यार हो तेरी यादध रिकनम खतम होगी है ओ जोगी पुतर थेंक्यू एजी तेरे करके ना मैनो मेरा यार मिलाज नही नही जी बड़े कभी छोटों को थैंक्यू नहीं बोलते जी और मैने तो कुछ भी नहीं किया तुमने जो किया है ना बहुत बड़ी अगाम किया है अगर तुम नहीं होते ना तो मैं कपका मेरे पोते को लेके गुसा होके चला गया होता पो नाना जी हमारे गाते हुए हमने आपको जाने नहीं देनवा माफ करना पतर कोई बात नहीं अंकल क्या बोली तु? अंकल? एक चपेड दूँगा ना? दादा बोल मुझे यह जो एक तुद मेली वज़ी तो आपको अपकोड़ ख्राब और नो नो नवरी आपटने इसोगए मेरे पास नहीं कईडी आप एक मिल्को यहाई? यहाँ. यह क्या हो रहा है? यहाँ. लो जी. एहो जे बच्चे करे होना, यह बिगडियां गल्लां भी सुदर जा दियानी है. चाप. चाप. ओ जी. ऐसे दूर-दूर खड़े हो के फोटो अच्छी नहीं आएगी. थोड़ा पास में आईए. अब लगे ना कपल नमबर वन? नहीं नहीं, हम कपल नहीं है. चाली. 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 तो जे बड़ा कपल नमबर न लग रहा है? वट्टा आया, फोटोग्राफर नमबर जीरो. वो काम्पते आंदे, है? जुबान काट सिला. चल निकलो तो. चल. किसी के जनने की बद वो आ रही है. अच्छा. मुझे तो नहीं आ रही. तो अपना इशारा कर चुके है. तो इशारा समझने में तनी देर क्यो कर रहा है? यह जो अर्जून नाम के लोगते हैं, यह सही टाइम पर सही जगाब है. बिना देर की निशाना लगा देरते हैं. क्ये कह रहे ओभी जी मनने कुछ समझ नहीं आ रहा? अरे, सिदी सी बात है. यह सहनो किस अर्जून का निशाना लग जाए, वो तेरा निशाना चुक जाए. तो यह जोड़ी ना उपर वाड़ा बना की बेचता है. यह बात पीक है. लेकिन जर निच्चे है, आदमी आना उस चीज का ध्यान नी रख्या, तो जोड़ी टूत बिसक है. सासा ध्यान रोग. यह बहल, हीरो बनके कहाँ चला गया? आज हैंक्यू बोलना तो बनता है ना. किसे दून रही हो आ? नहीं, किसे कुभी नहीं. आज है। वह थे गुल्ड बनके कहाँ. तेजी, ए है अगे साधे जवाई पपुजी, सारे शेर में वाकफिया तेजी जी इसकी. अब दरोड याप सर्मिन ना क्या कहाँ. अगर मुझे पूरा शेर जानता है, तो इने तो पूरा हिंदुस्तान जानता होगा, और मेभी तो वर्ल्ड. और ये वो श्रक्सियत है, जो अगर एक फोन घुमा दें, तो पूरी मिनिस्ट्री बदल जाती है. ऐसे? वैसे पपुजी, आप करते ही क्या हो? बसकु.. हाँ, उससे पहले माही पुत्तर, तू बता, तू क्या करती है? पैक्सी. टैक्सी ड्राइवर. पैक्सी नेजी, मेग 21 चलाती है, मेरी बच्ची. अरे, वा, आप पाइलेट हो? पाइलेट नेजी, ड्राइवर. पैक्सी ड्राइवर. नहीं, अच्छी मेरी टैक्सी का नाम है, मेरी टैक्सी का नाम है, मेरी बच्ची ना कमान अपने हाथ में रखती. और अपनी सोच कोना अपना काम मना लिया है. एना पुता? दादू, अब उसको सोच बोल लो या शौक बोल लो, एक ही बात है. अच्छी, फंडा क्या है ना, जो काम आपको करना पसंद है ना, बस उसको काम बना लेना चाहिए. अरे बुड़े, कुछ तो सीख अपनी पोती से. देखो कितनी आगे की सोच रखती है. मैं अभी आयाएजी है, अभी आयाएजी. अरे तिल्लू, फोन उठा. तिल्लू, मैं यहां तेरी माई से शादी करवाने का जगाड कर रहा हूं, और तू मेरा फोन तक न उठा रहा है? पपुची, पपुची, आप यहां क्या कर रहे हैं? मैं चलिए न, रहे सबके साथ कितना मजा रहा है. मॉडल जी, हम भीड में चलने वाले लोग नहीं हैं. शालू. भीड को अपने पीछे चलने वाले लोग हैं हम. और यह रायवाय के पीछे गूंगते होंगे आम आदमी. पपु तो आम आदमी नहीं है. कि न, इन बड़े लोगों के सामने न, इतना छोटा भी नहीं बनना चुछे. ना तो मैं बनोंगा ना जी न, और नहीं आपको बनने दोंगा. साफ़ज में यही बात? आप नहीं बिल्कुल ठीक ही कहरे हो, पपु जी. अब आप देखेगा कि मैं इन सब के सामने न, कैसे अपनी टॉर बना के रखती हूँ. ठीक है, अब आजी ही का. कहां दफा हो गया है यह टुकतिमाग? कि तेरी मेरी इनकी जिन्देरी जोगी के पिछे-पिछे माई भी आवेगी मिलने के लिए. बन्जर जमीन पे ना फूल गाने की कोशिश कर रहे है तो सी बीजी. जमीन तो पजाओ है, पर तना जो दिमाग है ना यो बन्जर है. और जो तो कह रही है ना, यह कुछ नहीं हो सकता. मैं कह रही है, जो होना था ना वो हो चुका है. अब मजाग करते रो, तो मेरे मुंडे की संदगी मेरे कांटे बीशते रो वस. कांटे नहीं, फूल. और फूल भी वह और जो मात्ताराणी के चर्णों में चड़ाए जाते है, प्यार के. अब तु खाली बैठ की देख. जोगी? कौन? अरे, ड्रैवनी? वो, एक्चुली मैं तुझे… माही पुतर? अर्जुन निथे किसीनों जान्दा पशानदानी है, ते जरा कंपनी शंपनी देदेनू? अब, ओके दादू. जले माही. हाँ. अर्जुन निथे किसी देख. अर्जुन अर्जुन मेरी वज़े से आपके कपड़ों पर दाग लग गए. मैं काफी टाइम से सूट से पिछा चुड़ाना जा रहा हूँ, बर करी नहीं पा रहा हूँ. वो कहते है ना, वो फिजूल के खर्चे. पर आपने, आपने मुझे परफेक्क डीजन दे है. आप ये बात मेरा दिल रखने के लिए कि सच में कह रहे हैं, ये मैंनी जानती. लेकिन जो भी है, बहुत प्यारी बात थी. वो कहते है ना, आप सिर्फ बैंक बालंसे नहीं, दिल से और सोच से भी अमीर हैं. तो फिर का हो? क्या? अरे, थैंक यू और क्या? ओ, थैंक यू, थैंक यू सो मच. ये जोडी ना, उपरवाड़ा बना की बेशता है. लेकिन चे निचे है, आदमी आना है उस चीज का धान नी रखे तो जोडी टूट बिसके है. वैसे, देखके लग तो नहीं रहा कि कोई पंजाब की वैडिंग है. वरना अब तक दो चार लोग दान्स पर उल्टी कर चुके होते हैं. अब तक तो सब सोबर बैटे हुए हैं. आपना अद्धा कंटा रुको, दो चार के यह दस बारा लोग को उल्टी करते हो दिखेंगे आपको. आपना कोई डान्स होगा ना कोई डान्स फ्लोर होगा. की हो या? यार, वो लड़की वालों ना फिर अपनी चौदीनेस देखाना शुरू कर दिया है. सब अंकलों ने वो स्टेज और वो डीजे फ्लोर को ना कभजा करके रखा हैं और हमें ए गाना भी जेंजने करने दे रहे हैं. अब हमाले परफॉर्मस का क्या होगा? हाना यार. ओ जी, परफॉर्मस होगी. क्योंकि आगे हर प्रॉब्लम को साल कर देने वाला मिस्टर जोगी. तो तू करेगा अंकलों से बात? देखा, मुझे पता था. मुझे पता था, तुझे मुझे पर कॉन्फिडेंस है. तो जाग.. बल्कुल जी, दो मिंटों में यह, कमिंटों में वापिसाय में है. और तूसी आपने स्टेपगी ब्राक्स करते रो जी है, रोको ना. चलते रहने दो. रोको डूडूड. यह हीरो बनने का नहीं. किसी का हीरोण बनने का मौका है. और माही, तुमने चोटी सी उमर में ही यह डिसाइट कर लिया था, कि तुम क्या करना चाहती हो. और चोटी उमर से, तुमने जिन्दगी की टैक्सी चलानी शुरू कर दी. और अब, नॉमल टैक्सी. माही, मुझे नहीं लगता कि तुम्हें किसी काम के लिए, किसी आदमी की ज़रूरत है. अब, मेरे कहने का मतलब ही है, कि मैं भी तुम्हें हेल्प उफर कर सकता था. पर कई बार क्या होता है, कि हम जिसे हेल्प उफर करते हैं, हम उने ही कम जो ठहराते हैं. क्योंकि उने हमारी हेल्पी ज़रूत पड़ती है. और माही, तुम कमजोर नहीं हो. और यह क्या है? दो चार टली अंकलों की तो हटाना है ना, तुम तो उनके होश में भी उनके होश उडा सकती है. तो यह तो उनके होश भी नहीं है. आपना बिल्कुल सही कहरे वर्जू. मुझे ही चाना चाहिए और उनकी ना अकड़ उतानी चाहिए अभी. चलो तुम साथ में. क्या हुआ? मही संभाल लेगी ना? तुम थोड़ा भरोसा रखो. ना जी, भरोसा तो पूरा है मही पे. बस उनके अंकलों पे भरोसा नही है. और मैं अच्छ से जानता हूं मही को, वो हर सिच्वेशन को हैंडिल कर सकती है. मही की समझ बेशक नहीं है, बस दूसरों की बेवकूफी पे शाक है. और अभी भी मैं उसके पिछे उसकी कमजोरी बनके नहीं जा रहा हूंगी. बल्कि इसलिए जा रहा हूं कि कहीं वो कल नहीं पड़ गाए, तो मैं उसके साथ खड़ा मिलू, उसकी ताकत बनके. पिर्जी, पिर्जी, हमारा वला गाने लवादो ना, हमारी परफॉर्मिंस है. नहीं, नहीं, बैले इन सब को अटाओ, तभी गाना बजरूँगा. अंकल जी, ठांगे दर्द हो जानगे, थोड़ा जाके अरामरूम कर लो, आहम भी थोड़ा डांस कर ले. अंकल जी, अंकल जी, हमारी नहीं परफॉर्मिंस है. अंकल! अए रभबा, वह नारी शक्ति वाला भाशन संगे अब बड़ी हरोईन बनके आई थी. यहां के तो कुछ हो ही नहीं रहा. एक आई थी, चलना वेजाद. वह द्राइवर नहीं कितने चलीगी, नसार नहीं आ रही. यह माही का चलीगी. पर झाई बड़ी झाल झाल झाल